हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही इजी सा और जल्दी से बनने वाला 4in1paratha। तो उसके लिए लिए है मैंने आ, दो गाजर को कद्दूकस कर लिया है, एक छोटे से फूल गोभी को कद्दूकस कर लिया है, एक बड़े साइज़ के प्याज को बारीक बारीक चॉप कर लिया है और कुछ पत्तियाँ ले ली हैं धनिए की। तो सभी में मैंने सभी मसाले, नमक, मिर्च, चाट मसाला, गरम मसाला सभी को डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया है हर एक वेजिटेबल में। तो अब मैं लूँगी आटे का एक पेड़ा और उससे एक बड़े से साइज़ की रोटी बेल के तैयार कर लूँगी। तो ऐसे ही सेम मैं दूसरे पेड़े से भी एक बड़े साइज़ की रोटी को बेल लूँगी, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। इसी तरीके से आपको दो रोटी जो है बड़े साइज़ की बेल के तैयार कर लेनी है। और मैंने आटा जो यूज़ किया है वो गेहूं का आटा ही है। ये एक हेल्दी रेसिपी होने वाली है। अगर अचानक से कभी मेहमान आ जाएं तो बहुत अच्छी रेसिपी है, क्विक बन जाती है और बहुत ही tasty बन के तैयार होगी। तो इसी तरीके से आप जो सारी वेजिटेबल्स हैं उनको अलग-अलग साइड रख के आप उनको फैला लीजिए। तो आप चाहें तो धनिए को भी अलग से एक साइड में सेट कर सकते हैं, लेकिन मैंने सबके ऊपर से ही स्प्रिंकल कर दिया है ताकि जो पराठा है वो बहुत ही ज़्यादा कलरफुल लगे। तो दूसरी रोटी से कर दिया है उसको बंद और थोड़ा सा आटा लगा के इसको अच्छे से मैं एक बार बेलन से रोल कर लूँगी। जितना मुझसे बड़ा किया जाएगा उतना अच्छे से इसको रोल कर लेंगे। तो गैस पे रख दिया है मैंने तवा गरम होने के लिए और डाल दिया है अपना पराठा तवे पे। तो जब वो एक तरफ से अच्छे से सिक जाए तो उसको दूसरी तरफ से भी आ, हमें अच्छे से सेक लेना है। तो एक साइड थोड़ी आ, जो है हमारी वो पक्के तैयार हो गई है। तो ऊपर से लगाएंगे देसी घी और घी लगा के इसको आ, दोनों तरफ से अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक इसको सेक लेंगे। तो देख लीजिए कितना अच्छे से जो हमारा पराठा है वो सिक के तैयार हो रहा है। और साइड चेंज करके दिखाती हूँ तो देख लीजिए कितना अच्छा कलर जो है इसका आया है। तो जितना ये देखने में सुंदर लग रहा है उतना ही ज़्यादा जो ये पराठा है tasty बन के तैयार होगा। और बहुत ही क्विक रेसिपी है, बहुत ही अच्छा है। इसको चाहो तो आप फोर जो इसको बीच में से कट लगा के भी सर्व कर सकते हो और ऐसे भी सर्व कर सकते हो। तो मैं आपको शो करती हूँ कि देख लीजिए कितने अच्छे से भरा भरा जो हमारा वेजिटेबल्स का पराठा है बनके तैयार हुआ है। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है। तो ये देख लीजिए दूसरी साइड से भी मैं आपको ओपन करके दिखाती हूँ कितना tasty हमारा पराठा जो बन के तैयार हुआ है। इसको आप दही के साथ, चटनी के साथ, मक्खन के साथ सर्व कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।